सो हे गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि सब बहुत ही अच्छे होंगे। गाइस मेरा नाम है मनीष सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. सो आज की इस वीडियो के अंदर जो है हम देखने वाले हैं कि अगर हम इस फोटो के ऊपर एक स्ट्रोक टेक्स्ट लगाना चाहें तो किस टाइप से हम जो है स्ट्रोक टेक्स्ट को लगा सकते हैं, राइट। तो सबसे पहले मैं दिखा दूं, मेरे पास में यहाँ पे जो है इस पूरे प्रोजेक्ट के अंदर तीन लेयर्स हैं फॉर now. एक है हमारी बैकग्राउंड लेयर जिसका कोई काम नहीं है, तो अगर मैं उसको बंद भी कर दूँ कोई दिक्कत नहीं होने वाली। The second one is a solid colour layer, जो कि मैंने येलो कलर सेलेक्ट कर रखा है, तो मैं चेंज करना चाहूँ मैं चेंज कर सकता हूँ। और एक हमारे पास में सब्जेक्ट है जिसको मैंने मास्क दे के रखा है, यानी कि इसको पूरा सेलेक्ट सब्जेक्ट करके जो मास्क दे के रखा है, ठीक है। सो ये है हमारे पास में पूरा का पूरा प्रोजेक्ट। ओके, अब मैं यहाँ पे लिखना चाह रहा हूँ सक्सेस। इसके ऊपर मेरा जो टेक्स्ट है आज के लिए वो है हमारा सक्सेस, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ फटाफट से। और मैं इसका फॉन्ट जो है इसी टाइप का कुछ ऐसा रखने वाला हूँ, तो कोई एक अच्छा सा फॉन्ट फाइंड करते हैं जो कि सक्सेस के लिए एकदम परफेक्ट हो और उसको जो है देख करके कुछ इस टाइप का ही फीलिंग आए, राइट। Because अगर आप किसी भी टाइप का अगर फॉन्ट बना रहे हो तो उसके लिए जैसा आपका टेक्स्ट है उसी टाइप का अगर आपका फॉन्ट होगा तो आपका जो उसके अंदर एक चार चांद जो है लग जाएंगे, ठीक है। सो ये वाला काफ़ी अच्छा लगा फॉन्ट, तो मैं यही वाला फॉन्ट जो है यूज़ करने जा रहा हूँ। ओके, अगर आपको जानना है कि ये कौन सा फॉन्ट है तो मैं बता देता हूँ, that is Akku and Kamu, right. अब काफ़ी अजीब नाम है तो आप जाके सर्च करना चाहते हो तो कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, अब इसका क्या मेन मोटिव मेरे को कैसा बनाना है कि हमारे पास में ये जो इमेज है ना, ये एक्चुअली इमेज को मेरे को ये जो टेक्स्ट है इस इमेज के पीछे रहेगा, यानी कि कुछ इस टाइप से, लेकिन मुझे सक्सेस दिखाना भी है, राइट। तो कई बार मैंने आपको कल भी बताया था कि आ, हम कई बार क्या करते हैं कि हमारा जो सब्जेक्ट है उसको हम क्या रखते हैं पीछे, उसको आगे रखते हैं, हमारा टेक्स्ट थोड़ा सा पीछे रखते हैं, राइट। अब यहाँ पर अगर आप ऐसा यूज़ करना चाहो कर सकते हो, लेकिन इसको एक चीज़ मैंने लास्ट वीडियो के अंदर बताई नहीं थी ताकि आप शेडो भी अगर आप ऐड करना चाहो तो शेडो ऐड कर सकते हैं। शेडो काफ़ी अमेजिंग लगती हैं, सो शेडोज़ अगर आपको अच्छी लगती हैं तो आप शेडोज़ भी ऐड कर सकते हैं, राइट। साइज थोड़ा सा बढ़ा के ओपेसिटी हल्के से कम करके लाइक that, तो ये काफ़ी अच्छा एक लुक आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, राइट। अगर आप करना चाहें आप कर सकते हैं, बट आज की वीडियो के अंदर अपन ऐसा कुछ नहीं करने वाले, ठीक है। सो इस सक्सेस वाली का जो मैं कंट्रोल जे कर रहा हूँ, और यहाँ पे अगर अपन देखें तो हमारे पास में ये ऊपर आ चुकी है लेयर, ठीक है। अब इसकी मैं करने वाला हूँ फिल जीरो, फिल कर दिया मैंने जीरो। अब यहाँ पे क्या हुआ, फर्क आया कुछ? अब अगर मैं इसको चालू करूं या बंद करूं, क्या कोई फर्क अपने को देखने को मिल रहा है? नहीं। वाई? Because मैंने इसका फिल जीरो कर दिया, which means इसके अंदर अब कोई कलर नहीं बचा है। लेकिन हमारे पास में अब अगर अपन ने फिल जीरो कर दिया है तो फिर इसका मतलब ही क्या है? चलिए इसको वापस से फिल ऑन करते हैं। अब इसका क्या मतलब है इसको अभी अपन देखते हैं। एफएक्स में चलता हूँ, स्ट्रोक में चलता हूँ, ठीक है। इसको एक स्ट्रोक देंगे जो कि रहेगा व्हाइट कलर में ही, तो मैं इसको व्हाइट ही कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। बाकी अभी बाद में करेंगे सारी सेटिंग्स, ठीक है। अब इसकी फिल बंद करता हूँ मैं, तो क्या हुआ यहाँ पे हमारे पास में जैसे अपन ने फिल जीरो की तो हमारे पास में यहाँ पे जो स्ट्रोक है वो आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं इसको बंद करूँ या चालू करूँ तो हमारे पास में यहाँ पे स्ट्रोक देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब बाकी आपके ऊपर है, आपको स्ट्रोक कैसा चाहिए, कितना चाहिए, इसका साइज क्या चाहिए, इसकी ओपेसिटी क्या चाहिए, इसका कलर क्या चाहिए, everything is all up to you, ठीक है। ओके, अब आप सोच रहे होंगे कि भाई ये सिर्फ इस सब्जेक्ट के ऊपर क्यों है, बाहर क्यों कैसे नहीं आ रहा है। तो एक्चुअली ये बाहर भी है, जैसे अभी मैंने आपको करके दिखाया था, ये बाहर भी है, लेकिन क्या है हमारा जो पीछे वाला फॉन्ट है और ऊपर वाला फॉन्ट है दोनों सेम है, सेम कलर के हैं, इसलिए अपने को पता नहीं चल पा रहा, ठीक है। अच्छा, अगर आपका सेम इफेक्ट नहीं क्रिएट हो रहा है तो आप एक काम कीजिएगा, रीसेट टू डिफॉल्ट कर दीजिएगा, तो आपके पास में कुछ ऐसा बन जाएगा। अब जैसे ही आप रीसेट टू डिफॉल्ट करेंगे ऐसा आएगा, तो ये सेंटर होगा, इस सेंटर को जो है इनसाइड कर लीजिएगा, आपका सेम इफेक्ट क्रिएट हो जाएगा। और बाकी साइज के ऊपर आपके ऊपर है तो कि साइज आपको कितना चाहिए, तो that's totally up to you. तो जैसा भी आप करना चाहे आप कर सकते हैं। मैं इस सब्जेक्ट को थोड़ा सा और बड़ा करना चाह रहा हूँ, राइट, थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगेगा, right, something kind of this. और सक्सेस को थोड़ा सा अपन और नीचे ले आते हैं, जो ऊपर वाली और नीचे वाली है दोनों को सेलेक्ट करके नीचे ऊपर करना है, ठीक है। तो कुछ इस टाइप का इफेक्ट अपने को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अभी आपके ऊपर आपको कैसा चाहिए था। अच्छा, अब इसके ये तो एक तरीका बताया कि अगर आप ऐसे करना चाहें, अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते, आपको कोई और तरीका चाहिए, लाइक भाई हमारे पास में अभी जो स्ट्रोक आ रहा है ये सिर्फ सिंगल लाइनर आ रहा है, राइट, मेरे को चाहिए कि डॉट वाला आ जाए, तब क्या, इसीलिए फिर हमारे पास में एक सेकंड मेथड आता है, उसके लिए अपन क्या करते हैं, कंट्रोल जे करेंगे इसी को सेम, ठीक है, ऊपर वाली को बंद कर लेता हूँ, सेम इसके अंदर भी है, लेकिन इस बार अपन क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और इसको कर लेंगे कन्वर्ट टू शेप। तो अभी एक शेप क्रिएट हो गया है, और शेप को आप सभी को पता है कि अगर डॉट डॉट करना है तो शेप के अंदर सबसे आसान होता है। फिल जीरो कर देते हैं, यानी कि नन। स्ट्रोक वाइट में चाहिए, इसके अंदर आपको कितना चाहिए वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। इसको सेंटर की जगह इनसाइड कर देते हैं, याद रखना इनसाइड करोगे तभी आपका इफेक्ट क्रिएट हो पाएगा, राइट। बाकी आपके ऊपर अगर आपको थोड़ा बहुत इधर उधर करके देखना है कि कैसे इफेक्ट्स आप क्रिएट कर पा रहे हो तो आप वो आप कर सकते हो, that's totally up to you. और ये देखिए जैसे अपन ने इस पर क्लिक किया तो अपने पास में ये आ गया, इसको वापस से अपन जो है इनसाइड कर देते हैं। तो अब अगर आप देखें तो अब हमारे पास में क्या हो रहा है, जो हमारा जो सिंपल जो टेक्स्ट आ रहा था पहले लाइनर आ रहा था, लेकिन अभी हमारे पास में जो है डॉट वाली जो हमारे पास में पूरा का पूरा टेक्स्ट आने लग गया है। अभी आपके ऊपर है कि आपको ऐसा चाहिए कि अगर आपको let's say dash वाला चाहिए तो क्या, तो कुछ नहीं, इसके ऊपर जो डैश वाला डैश वाले पे जा सकते हो, लाइक ये डैश वाला जो चीज़ होती है ये आप यूज़ कर सकते हो, राइट। और अगर आप कस्टम बनाना चाहे, कस्टम मोर ऑप्शंस में जाओ, ये रहा आपके पास में, मैंने आपको जो है पहले भी बताया था कि डैश डैश है आपका कितना आपको वाइट पार्ट है, देन उसके बाद में गैप कितना, let's say मुझे फोर टू, फिर डैश भी टू, गैप भी टू, राइट, फिर डैश भी टू या डैश फाइव और गैप भी फाइव, राइट। तो कुछ इस टाइप का अगर आपको इफेक्ट चाहिए, यानी कि पूरा कस्टम कस्टमाइज चाहिए, वो आप यहाँ पे पूरा आराम से जो कर सकते हो। अच्छा, कैप्स लॉक अगर आप राउंडेड कर दोगे तो आपके पास में कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब लेट्स से डैश को वन कर देते तो हमारे पास में कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाए, राइट। सो ये होता है कि आपको अगर आपको कस्टम बनाना है तो आप कस्टम भी बना सकते हो, राइट। अगर ये दोनों तरीके मैंने आपको बता दिया। अगर आपको कस्टम नहीं चाहिए, सिर्फ सिंगल लाइनर चाहिए तो सिंपल सा प्रोसेस है उसके लिए। तो आपके पास में कॉपी बनाओ, फिल जीरो कर दो, स्ट्रोक दे दो, दैट्स इट, खत्म। अदरवाइज कस्टम चाहिए कुछ नहीं, कन्वर्ट टू शेप करो और बाकी जो भी आपकी स्ट्रोक की सेटिंग्स है वो आप यहाँ पे सेटअप कर सकते हो। सो आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि किस टाइप से आप उनको यहाँ पे जो है स्ट्रोक वाला टेक्स्ट आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए फिर मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।